अब हम पढ़ेंगे food poisoning, food poisoning एक ऐसी बिमारी होती है जो कि हमें जहरीला खाना खाने से हो जाती है, food का मतलब होता है खाना और poisoning का मतलब होता है जहरीला होना, जब खाना दूसीत हो जाता है या जहरीला हो जाता है उस पर micro organism grow कर जाते हैं तो वे हैं खराब हो जाता है और उसे ह हम खालेते हैं तो हम बिमार हो जाते हैं और उस बिमारी को food poisoning कहा जाता है कई बार हम गंदा खाना खालेते हैं या खराब खाना खालेते हैं तो हमें बिमारी हो जाती है उससे हमें उल्टिया भी हो जाती है पेट में दर्द हो जाता है और कई बार हो ज़्यादा बिमार भी हो इस फ्रेंड इन पार्टी ही एट वैराइटी ओफ फूड सब बूजो अपने फ्रेंड की एक पार्टी में गया था और वहाँ पर उसने अलग-लग तरह के वेंजन खाय थे ओन रीचिंग हॉम ही स्टार्टेड वोमेटिंग और घर पहुंचते ही उससे उल्टिया हो गई ही ओध पहले इसाना हुटा समयन जाती है मतलब जो खाना होता है अगर उसको डखकरिंग रखा जाता है और उस पर micro organisms grow हो जाते हैं तो खराब हो जाता है या फिर कई दिनों तक अगर खाना ऐसे रखा रहता है कई दिनों कब बनावा होता है तो वो कुछ दिनों में खराब हो जाता है उसे बोलते है food spoil हो गया है खाना खराब हो गया है और उसको खाने से जो बिमारी होती ह उसे food poisoning बोला जाता है micro organisms that grow on our food sometimes produce toxic substances और जो इनके उपर micro organisms grow हो जाते हैं वो जहरिले substances इनके उपर produce करते हैं, पैदा करते हैं और उन जहरिले substances के कारण जो खाना है वो खराब हो जाता है these make the food poisonous causing serious illness and even death और इससे खाना इतना जहरिला हो जाता है कि बहुत ज़्यादा seriously हम बिमार भी हो जाते हैं या फिर कई बार यह खाना इतना ज़्यादा जहरिला हो जाता है कि इससे काफी बिमार हो जाते हैं और मरीज की मिर्तियू भी हो सकती है death भी हो सकती है so it is very important that we preserve food to prevent it from being spoiled तो इसलिए यह जरूरी है कि खाने को गंदा होने से दूसित होने से बचाना चाहिए और इसको कैसे बचाना चाहिए यह हम next वीडियो में पढ़ेंगे जिसमें आएगा food preservation food preservation का मतलब होता है कि खाने को या किसी भी खाने की चीज को गंदा होने से या दूसित होने से या जहरिला होने से बचाना तो यह topic हम next वीडियो में पढ़ेंगे thanks for watching